Hi guys, welcome on my YouTube channel Comp Teria. The previous lecture we will discuss about वृद्धि और विकास, मानवीय वृद्धि और विकास के बारे में प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने सुना था। अब हम उसके आगे कंटिन्यू करते हैं। बाद के विकास की तुलना में प्रारंभिक विकास अधिक जटिल होता है। कवि जॉन मिल्टन ने कहा है, बचपन व्यक्ति को दर्शाता है जैसे सुबह दिन को दर्शाती है। बाल्यावस्था के प्रारंभ से ही व्यक्ति के भविष्य की पूर्व घोषणा की जा सकती है। महान मनोविश्लेषक डॉक्टर सिगमंड फ्रूड ने अपने अध्ययन व्यक्तित्व कुसमायोजन पर्सनैलिटी मैलजस्टमेंट में जीवन के प्रारंभिक वर्षों के महत्व पर बल दिया है। एरिक्सन भी कहते हैं कि बाल्यावस्था मनुष्य के रूप में मनुष्य के प्रारंभ की निधि है। ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षाविद और मनोवैज्ञानिक ये मानते हैं कि बालक का प्रारंभिक विकास बहुत ही जटिल होता है, इसलिए बालक के प्रथम पाँच वर्षों को जटिल अवधि के रूप में अभिव्यक्त कर सकते हैं। अगला पॉइंट है डेवलपमेंट इन्वॉल्व्स इंडिविजुअल डिफरेंसेस। हर व्यक्ति में उसकी स्वयं की विकास दर होती है, वो अपने आप को विकसित कर सकता है, उसके अंदर एक क्षमता होती है कि वो अपने आप को विकसित कर सके। अलग-अलग व्यक्ति में विकास दर भिन्न-भिन्न होती है और कुछ बच्चों में विकास निरंतर होता है, लेकिन अन्य लोगों में धीमा भी होता रहता है। नीरस बालक लगातार नीरस बनता जाता है और तेज बालक लगातार अपनी तीक्ष्णता बनाए रखता है। मानसिक कमी वाले बालकों का बौद्धिक विकास उत्तम बुद्धि वाले बच्चों की तुलना में प्रारंभिक अवस्था में थोड़ा सा रुक जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है development follows an orderly sequences. विकास एक व्यवस्थित क्रम का अनुसरण करता है। हर व्यक्ति में उसकी स्वयं की विकास दर होती है, फिर भी वो व्यक्तियों के विकास और व्यवस्थित क्रम का अनुसरण करता रहता है। इसकी तीन परंपराओं के बारे में हम चर्चा करेंगे। विकास सिर से प्रारंभ होकर एड़ी की ओर अग्रसर होता है। याद रखिएगा, विकास हमेशा सिर से प्रारंभ होकर एड़ी की ओर होता है। दूसरा बिंदु है, विकास शरीर की केंद्रीय रेखा से शुरू होकर बाह्य अंगों की ओर अग्रसर होता है। तीसरा बिंदु है, विकास चलन होता है। एक श्रेणी में विकास चलित होता है, विकास का क्रम धीरे धीरे बढ़ता ही जाता है। Now the next next point, development is the product of both heredity and environment. पर्यावरण बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है। बाल विकास और शिक्षा शास्त्र में पर्यावरण का बहुत ही बड़ा योगदान है और इस बिंदु में हम यहाँ पर्यावरण की चर्चा कर रहे हैं कि विकास अनुवांशिक और पर्यावरण दोनों का उत्पाद है। विकास प्रक्रिया अनुवांशिकी और पर्यावरणीय शक्तियों के बीच में आकर्षण बनाने के ही परिणामतः मिलता है।
अनुवांशिकी सीमाएँ तय करती हैं और पर्यावरण व्यक्ति के गुणसूत्र निर्माण को उन सीमाओं के आकार में प्रदान करता है जैसा कि व्यक्ति को ज़रूरत होती है। अगला बिंदु है, rate of development is not uniform during various stages of development. ये जो विकास की विभिन्न अवस्थाएँ हैं, ये विकास की दर को समान नहीं होती हैं। किसी भी व्यक्ति के जीवन के प्रारंभिक वर्षों में विकास बहुत तेज़ी से होता है, लेकिन शैशवावस्था के बाद के वर्षों में विकास की गति थोड़ी धीमी हो जाती है। फिर दोबारा से किशोरावस्था के प्रारंभ में विकास की गति बाल्यावस्था की तुलना में अचानक से बढ़ने लगती है। मानवीय विकास की किसी भी अवस्था में विकास की दर समान और स्थिर नहीं हो सकती है। नेक्स्ट पॉइंट है, development proceeds from general of specific. विकासात्मक प्रक्रिया सामान्य से विशेष की ओर चलती रहती है। शुरुआती दौर में बालक के उत्तर सामान्य होते हैं, लेकिन उसके पश्चात विशेष बनते जाते हैं। जब जन्म लेते ही बच्चा रोता है तो पूरा शरीर इसमें सम्मिलित होता है और जैसे ही बालक बड़ा होने लगता है उसका रोना कंठ के अंगों और आंखों तक सीमित हो जाता है, वो ज़्यादा आवाज़ नहीं करता है। भाषा के विकास में बालक बहुत सी औरतों के अभिवादन के लिए मम्मी शब्द का भी प्रयोग करता है। हर किसी को माँ, माता इसी तरह से बोलता है, लेकिन बालक जब बड़ा होता है तो मम्मी शब्द का प्रयोग विशेष रूप से वो अपनी सिर्फ माता के लिए करता है। तो ये प्रक्रिया इसको प्रमाणित करती है। अगला पॉइंट है, विकास एक रचनात्मक प्रक्रिया। रचनात्मक प्रक्रिया क्रिएटिव। जाइगोट के मानव रूप में परिवर्तित होना प्रकृति की उच्चतम रचना है। जैसे जैसे बालक की आयु बढ़ती जाती है, वर्ष दर वर्ष उसके व्यवहार में विभिन्न परिवर्तन होने लगते हैं। एक वर्ष का बालक पाँच वर्ष के बालक से और पाँच वर्ष का बालक दस वर्ष के बालक से व्यवहार में भिन्न हो जाता है और विकास की प्रक्रिया बालक के जीवन में आगे बढ़ने के साथ उसके व्यवहार में नए ज्ञानात्मक और प्रभावकारी रूपों की रचना करने लगते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, विकास सामान्यतः उसी दर से प्रक्रियाधीन है जहां से यह प्रारंभ हुआ है। किसी भी बच्चे को अपनी प्रारंभिक आयु में चलना और बोलना सीख लेते हैं, लेकिन वे अपनी पूरी बाल्यावस्था में विकास के सभी क्षेत्रों में आगे ही चलते जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, development follows the principles of inter relation. विभिन्न विभिन्न क्षेत्रों जैसे कि शारीरिक, संवेगात्मक, बौद्धिक, सामाजिक, इस प्रकार से इन क्षेत्रों में विकास परस्पर अंतर संबंधित और आत अंतर्निर्भर होते हैं।
मतलब कि किसी एक क्षेत्र में विकास बालक के विकास के अन्य क्षेत्रों को प्रभावित करता है। इस सिद्धांत के कारण उत्तम शारीरिक विकास वाले बालकों में बौद्धिक, सामाजिक और संवेगात्मक विकास भी तीव्रता से होने लगता है। नेक्स्ट पॉइंट है, डेवलपमेंट is predictable. विकास पूर्व घोषणा योग्य होता है। किसी भी बालक के वर्तमान विकास के आधार पर उसके भविष्य के विकास की भविष्यवाणी हम नहीं कर सकते हैं, संभव नहीं है। बालक की वर्तमान बौद्धिक योग्यता का ज्ञान उसके अंतिम बौद्धिक विकास की भविष्यवाणी करने में सहायक है। डेवलपमेंट is cumulative, जोड़ना, कुमुलेटिव मतलब जोड़ना, विकास जोड़ने वाला होता है, ये जोड़ने की प्रक्रिया है। बालक के परिवर्तन अचानक नहीं हो जाते हैं, परिवर्तन विकास और अनुभव का अग्रिम भाग होता है। जीवन बीतता हुआ प्रत्येक दिवस आने वाले जीवन के दिनों पर एक जोड़ने वाला प्रभाव डालता रहता है। नेक्स्ट पॉइंट, विकास में लैंगिक विभिन्नता सम्मिलित है। Development involves gender differences. Gender के डिफरेंस आते हैं, लड़के लड़कियों में विकास की दर भिन्न भिन्न होती है। लड़कियाँ लड़कों की तुलना में शीघ्र परिपक्व हो जाती हैं और किशोरावस्था से पूर्व की अवस्था में लड़कियों की ऊंचाई लड़कों की तुलना में अधिक वृद्धि करती है। किशोरावस्था की अंतिम अवधि में लड़कों के बढ़ने की क्षमता लड़कियों की तुलना में अधिक हो जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है, development is spiral and not linear. ये रेखांकित नहीं है और ये कुंडलित होता है। बालक के विकास की राह पर सीधी रेखा में प्रक्रियाधीन नहीं होता है, लेकिन उसका विकास सदैव घुमा हुआ होता है, घुमावदार होता है, जलेबी की तरह घुमा फिरा, कुंडलिनी संरचना। Role of heredity and environment in human development, पर्यावरण का और आनुवंशिकता का किसी भी मानव के विकास में क्या भूमिका है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आनुवंशिकता क्या है? प्रत्येक का जीवन धारणावस्था के क्षण से शुरू होता है। ये क्षण है कि जब अंड शुक्राणु द्वारा निषेचित हो जाते हैं। इस प्रकार एक कोष जो सुई के नोक के बराबर होता है, बाद में कई गुना हो जाता है और बहुत से कोष बन जाते हैं। यह कोष पुरुष के शुक्राणु द्वारा स्त्री के अंड के निषेचन का परिणाम होता है। आनुवंशिकी का निर्धारण कोष के नाभिक में रासायनिक पदार्थों के संपूर्ण संगठन द्वारा होता है। ये रासायनिक पदार्थ नाभिकीय संरचना में रहते हैं। इन्हीं को पदार्थों को गुणसूत्र कहा जाता है। बहुत ही सूक्ष्मता से अगर हम अध्ययन करेंगे तो शरीर में छियालीस गुणसूत्र होते हैं प्रत्येक कोष में, चाहे वो पुरुष हो अथवा स्त्री। ये तेईस युग्म में होते हैं। प्रत्येक गुणसूत्र में कुछ और भी सूक्ष्म पदार्थ होते हैं जिन्हें जेनेस कहते हैं। पितरेक ही वंशानुक्रम के निर्धारक होते हैं। व्यक्ति के जीवन में धारणावस्था का क्षण निम्नलिखित कारणों से महत्वपूर्ण क्षण माना जाता है।
गर्भधारण के क्षण जब अंड शुक्रों द्वारा निषेचित होता है, उसी क्षण बालक के वंशानुक्रम का निर्धारण हो जाता है। बालक का स्त्री या पुरुष होने का निर्धारण गर्भ धारण के समय ही हो जाता है। इस क्षण के बाद बालक के लिंग में परिवर्तन नहीं किया जा सकता। गर्भ धारण के समय तीसरी महत्वपूर्ण दशा है जिसमें ये निर्धारित हो जाती है कि बालक एक होगा अथवा कई, एक होंगे या एक से ज़्यादा बालक होंगे, ये भी पता लग जाता है। इस क्षण के निर्धारित होने वाली चौथी दशा में परिवार में क्रम स्थिति है। परिवार में बालक का जन्म पहले क्रम में होगा या दूसरे क्रम में, इसका निर्धारण हो जाता है। इस बालक, इसका बालक के व्यवहार के तौर तरीकों और उसके व्यक्तित्व विकास पर जीवन पर्यंत प्रभाव पड़ता है। Now identical heredity, माता पिता के संयुक्त पितरेक प्राप्त करते हैं। केवल दुर्लभ दशाओं में ही दो बच्चे समान संयुक्त पितरेक और समान वंशानुक्रम प्राप्त करेंगे। ये केवल जुड़वा बच्चों में संभव है। जुड़वा बच्चे एक ही अंडाणु से विकसित होते हैं। एक अंडाणु दो कोष में बढ़ता है। प्रत्येक विभाजित अंडाणु एक नए भ्रूण का आकार प्राप्त कर लेता है। इसी प्रकार प्रत्येक कोष में समान पितरेक होते हैं, जैसे कि अंडाणु में होते हैं। दो व्यक्तियों का वंशानुक्रम समान होगा, इन्हीं को जुड़वा कहा जाता है। ये सदैव लैंगिक समानता रखते हैं और अन्य बहुत सी प्रकार की समानता इनके अंदर प्रायः पाई जाती हैं। नाउ द नेक्स्ट टॉपिक, वातावरण, इन्वायरमेंट। इन्वायरमेंट के बारे में हम डिस्कस करेंगे। वंशानुक्रम के समान वातावरण व्यक्ति की वृद्धि विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। वंशानुक्रम के अतिरिक्त सब कुछ जो व्यक्ति की वृद्धि और विकास को प्रभावित करता है, माता की कोख में गर्भधारण की गर्भधारण की अवधि से ही प्रारंभ हो जाता है। एक निश्चित रूप से स्पष्ट कर देना चाहिए कि केवल अंधविश्वास है कि माता द्वारा जो भी कुछ किया जाता है उसका प्रभाव अजन्मे भ्रूण पर पड़ता है। औरतें गर्भावस्था के महीनों को इस विश्वास के साथ कला प्रदर्शनियों के भ्रमण में बिताती हैं कि बालक के मस्तिष्क में सुधार कर रही हैं, लेकिन माता का कुपोषण या बीमारी या अन्य कोई कारण भ्रूण को प्रभावित कर सकते हैं, जैसे कि सुंदर स्थलों का भ्रमण, संगीत सुनना इत्यादि कोई प्रत्यक्ष प्रभाव नहीं डाल सकते हैं। वातावरण व्यक्ति को पूरे जीवन भर गर्भ से मृत्यु तक प्रभावित करता है। वातावरण का आशय केवल आसपास की भौतिक वस्तुएँ ही नहीं है, ये व्यक्ति को प्रभावित करने वाले अन्यों के विचारों और रुझानों को भी सम्मिलित करता है। इसके अध्ययन में बड़ी कठिनाई से प्रत्येक व्यक्ति के लिए भी अलग होता है। वातावरण हर व्यक्ति पे अलग प्रभाव डालता है। जैसे कि उदाहरण स्वरूप लेते हैं कि एक कमरे में दो भाई खेल रहे हैं, और भौतिक वातावरण यद्यपि भौतिक समान नहीं है, दोनों के लिए समान है, लेकिन मनोवैज्ञानिक वातावरण समान नहीं होगा, दोनों की बुद्धि अलग अलग है। एक लड़का बड़ा और अपने छोटे भाई के साथ खेलता है और बाद में अपने बड़े भाई के साथ खेल रहा था। उनके पिछले अनुभव भी समान नहीं हो सकते, इसलिए दशाओं के प्रति उनकी प्रतिक्रियाएँ भिन्न होती हैं। मनोवैज्ञानिकों को वातावरण के प्रभाव का अध्ययन करने में बहुत सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा था, क्योंकि इस वातावरण को स्थिर रखना संभव नहीं है। वंशानुक्रम और वातावरण एक दूसरे के साथ आकर्षण में लोगों के बीच देखी जाने वाली व्यक्तिगत विभिन्नता की विस्तृत श्रेणी को उत्पन्न करती है। ये वंशानुक्रम क्रिया स्तर की उच्च बुद्धिमत्ता के लिए पूर्व स्थिति प्रदान करती है और क्षमताओं का विस्तार व्यक्तिगत गुण बन जाता है, जिसका निर्धारण गुणसूत्रीय आकर्षण के द्वारा होता है। हेरिडिटी वर्सेस इन्वायरमेंट में हम डिस्कस करेंगे। सदैव से विरोधाभास रहा है मनोवैज्ञानिकों, जीव वैज्ञानिकों और शिक्षाविदों के बीच में कि व्यक्ति की वृद्धि अधिक महत्वपूर्ण कारक है। शिक्षकों के लिए विरोधाभासी मामला बहुत ही महत्वपूर्ण है। व्यक्ति की वृद्धि विकास के लिए वंशानुक्रम उत्तरदायी है तो शिक्षक को कुछ नहीं करना पड़ेगा, लेकिन केवल उसे देखना होगा कि कैसे बालक की आंतरिक क्षमताएँ खुलती हैं। और दूसरी तरफ वातावरण को बालक की वृद्धि और विकास के उत्तरदायी मानते हैं तो शिक्षक की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण हो जाती है। वो अपनी इच्छा अनुसार छात्र के जीवन को आकार देता है और वृद्धि और विकास की प्रक्रिया में वह केंद्रीय स्थान रखता है। और जो केवल वंशानुक्रम को ही वृद्धि और विकास के लिए उत्तरदायी कारक मानते हैं, उनका तर्क है कि व्यक्ति में वंशानुक्रम द्वारा निर्धारित सीमाओं से परे किसी भी प्रकार का सुधार नहीं किया जा सकता। वहीं दूसरी ओर सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक वातावरण की भूमिका के जो पक्षधर हैं वो बड़ा चढ़ाकर आशावादिता के दोषी हैं कि व्यक्ति के वृद्धि और विकास की कोई सीमा नहीं होती है, लेकिन ये संभव नहीं है। बालक की वृद्धि और विकास के लिए कार्य करने वाले वंशानुक्रम और वातावरण, इन दोनों के बीच से किसी एक का चयन किया जाए, ये संभव नहीं है। स्पष्ट किया जा सके कि कौन सा गुण वंशानुक्रम से है और अथवा वातावरण से है, बहुत कठिन कार्य है। माता की कोख में बालक की गर्भाधान के क्षण से ही दोनों कारक साथ साथ कार्य करते हैं और उसमें जीवन भर अपनी भूमिकाओं का निर्वहन करते रहते हैं। इन दोनों दृष्टिकोणों से किए गए अध्ययन से हम ये निष्कर्ष निकाल सकती हैं कि वंशानुक्रम और वातावरण में से कोई अकेला व्यक्ति के स्तर का निर्धारण नहीं कर सकता। व्यक्ति की वृद्धि और विकास के लिए वंशानुक्रम और वातावरण, इन दोनों कारकों का संयोग ही उत्तरदायी है। Now the next point, stage of human development.
स्टेज ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट, निश्चित सामान्य विकास मानवीय वृद्धि और विकास की प्रक्रिया में निश्चित अवधि के दौरान होने वाले व्यवहार की निश्चित चारित्रिक विशेषताएँ हैं। हर जीव अपने शरीर और व्यवहार में कुछ विशेष मात्रात्मक और गुणात्मक परिवर्तन प्रदर्शित करता है। इन्हीं परिवर्तनों के आधार पर व्यक्ति की आयु विशेष के संदर्भ में विकास की विशेष अवस्थाओं का निर्धारण कर सकते हैं। धारणावस्था से मृत्यु तक मनुष्य वृद्धि और विकास की विभिन्न अवस्थाओं से गुजरता है और प्रत्येक व्यक्ति को मानवीय जीवन की अंतिम अवस्था तक ले जाने की सीढ़ी के रूप में कार्य करती है। इसमें रूसो के विचार हैं। मानवीय विकास की अवधि को निम्नलिखित चार अवस्था में रूसो ने बांटा है। शैशवावस्था एक से पाँच वर्ष, बाल्यावस्था पाँच से बारह वर्ष, पूर्व किशोरावस्था बारह से पंद्रह वर्ष और किशोरावस्था पंद्रह से बीस वर्ष। इनका वर्गीकरण केवल किशोरावस्था तक ही सीमित है। उन्होंने मानवीय विकास की अगली अवस्था को स्पष्ट ही नहीं किया है। अर्नेस्ट जोन्स के मानवीय विकास को भी चार अवस्थाओं में वर्गीकृत किया गया है। अर्नेस्ट जोन्स, इनमें शैशवावस्था जन्म से छः वर्ष, उत्तर बाल्यावस्था छः से बारह वर्ष, किशोरावस्था बारह से अठारह वर्ष, परिपक्वता अठारह वर्ष के बाद। और जेम्स रास ने मानवीय विकास को चार अवस्थाओं में वर्गीकृत किया है। इनके अनुसार शैशवावस्था जन्म से तीन वर्ष, प्रारंभिक बाल्यावस्था तीन से छः वर्ष, उत्तर बाल्यावस्था छः से बारह वर्ष, किशोरावस्था बारह से अठारह वर्ष और वयस्कता अठारह वर्ष के पश्चात होती है। सामान्य दृष्टिकोण के अनुसार व्यक्ति के जीवन को पाँच अवस्थाओं में हम चर्चा कर सकते हैं। पूर्व भ्रूणावस्था अथवा पूर्व जन्म अवस्था, ये धारणावस्था से जन्म तक। दूसरा बिंदु शैशवावस्था जो कि जन्म से पाँच वर्ष, तीसरा बाल्यावस्था पाँच से बारह वर्ष, चौथा किशोरावस्था बारह से उन्नीस वर्ष और पांचवा बिंदु वयस्क अवस्था जो कि बीस वर्ष के पश्चात अथवा परिपक्वता से मृत्यु तक होती है। Now self consciousness, आत्म सचेतनता किशोरावस्था की अवधि की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेष विशेषता है। ये किशोर के शारीरिक और संरचनात्मक विकास के आधार पर विकसित होती है। इस अवधि में असामान्य और अत्यंत शारीरिक वृद्धि होती है। काम ग्रंथियों कार्य करना प्रारंभ कर देती हैं, अन्य ग्रंथियां भी तीव्रता से कार्य करने लगती हैं। परिणाम स्वरूप द्वितीयक लैंगिक विशेषताएँ प्रकट होने लगती हैं, जैसे कि पुरुष और महिलाओं के गुप्तांगों का वृद्धि, पुरुषों में दाढ़ी मूछ की वृद्धि, स्वप्न दोष, आवाज़ में कर्कशता, महिलाओं में मासिक धर्म, कूल्हों तथा छाती पर वसा में वृद्धि, ये सब किशोर को उसके शरीर और संरचना के प्रति अत्यधिक जागरूक बनाती हैं। इसी वजह से हम किशोरों को दर्पण के सामने अधिक देर तक खड़े होकर स्वयं को निहारते हुए देखते हैं। दूसरा जो बिंदु है क्रिएटिव एक्सप्रेशंस, रचनात्मक अभिव्यक्ति। इस अवस्था में विवेक की तुलना में रचनात्मक अभिव्यक्ति अधिक होती है। वे डरावने और जोखिम भरे कार्यों करने में और कहानियों में विश्वास करने के प्रति रुचि प्रदर्शित करने लगते हैं। इस अवस्था में उन्हें अपनी रचनात्मक शक्तियों के विकास की सभी सुविधाएँ उपलब्ध करवानी जानी चाहिए। Now the third point, ambivalent attitude, अंतर्मुखी दृष्टिकोण। निर्भरता और आत्मनिर्भरता के संबंध में अंतर्मुखी दृष्टिकोण प्रदर्शित करते हैं। जैसे कि किशोर एक समय तो निर्भर अनुभव करता है और शीघ्र ही आत्मनिर्भर की तरह बर्ताव करने लगता है। वह बालक और वयस्क दोनों हैं, अतः किशोर अपने व्यवहार में द्वैधता से पीड़ित हो जाते हैं। इसी को बोलते हैं ambivalent attitude. Now sense of acceptance and belongingness, स्वीकारोक्ति और संबंधता का भाव। प्रेम करने, प्रेम किए जाने की तीव्र इच्छा होती है। व्यक्ति विशेष एक विशेष समूह को स्वीकारोक्ति और संबद्धता की तीव्र आवश्यकता उत्पन्न होती है। इस प्रकार किशोर नायक की तलाश करना प्रारंभ करते हैं, के साथ घनिष्ठ पहचान करते हैं। वे नायक पूजा की प्रक्रिया के माध्यम से अपने नायकों की विशेषताओं को अपनाने की कोशिश करते हैं। किशोर अपने राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक क्षेत्र में किसी उपयुक्त नायक को पाने में अयोग्य हो जाता है तो निम्न मनोवृत्ति स्तर पर उतरकर स्वयं ही पहचान प्रसिद्ध सिने स्टारों, टेलीविज़न कलाकारों और स्थानीय गिरोहों से करने लगता है। Now the loyalty towards the peer group. किशोर अपना अधिकांश समय अपने प्रतिभागी समूह के साथ बिताना पसंद करता है। वह प्रतिभागी समूह के आदर्शों को अधिक उच्च मानकर उनका सम्मान करता है और प्रतिभागी समूह के प्रति वफादारी का भाव विकसित हो जाता है। वह अपने प्रतिभागी समूह के नियमों और मानकों का अनुसरण करने की कोशिश करते हैं। Now physical development during adolescence, किशोरावस्था के दौरान शारीरिक विकास। किशोरावस्था के दौरान शारीरिक वृद्धि विकास चरम पर पहुँच जाता है। मानवीय शरीर को अंतिम रूप से प्राप्त हो जाता है। किशोर की निम्नलिखित शारीरिक विशेषताओं को बताया जाता है। किशोरावस्था की प्रकृति, nature of adolescence. Adolescence Latin भाषा से लिया गया है। इसका आशा है एडोलेसियर शब्द से, मतलब कि परिपक्वता की ओर वृद्धि। जब भी कोई परिपक्वता अर्जित कर लेता है तो उसे किशोर कहना बंद कर देते हैं, उसके वयस्क पुकारा जाने लगता है। किशोरावस्था से पहले उसे शिशु या बालक कहा जाता है। किशोरावस्था को शब्दकोश में भ्रूणावस्था से परिपक्वता की जीवन अवधि के रूप में परिभाषित किया गया है। छोटी आयु जिनका अधिकांशतः आशय किशोरावस्था लगाया जाता है तो 13 से 19 वर्ष के बीच की आयु को किशोरावस्था की आयु कहा जा सकता है। लेकिन व्यवस्थित अर्थ में किशोरावस्था की अवधि को स्पष्ट करने से बतलाए जाना अत्यधिक कठिन है, क्योंकि किशोरावस्था की अवधि का प्रारंभ अलग अलग व्यक्ति समुदायों और संस्कृतियों में भिन्न भिन्न प्रकार से होता है। परिवार की सामाजिक आर्थिक दशा भी किशोरावस्था की आयु निर्धारण को प्रभावित करती है। भारत में लड़कियों में सामान्यतः ग्यारह सत्रह वर्ष और लड़कों में तेरह से उन्नीस वर्ष की अवस्था में किशोरावस्था माना गया है, जबकि पाश्चात्य देशों में लड़कियों में तेरह से इक्कीस वर्ष और लड़कों में पंद्रह से इक्कीस वर्ष की अवस्था को किशोरावस्था माना जाता है। मनोवैज्ञानिकों के अनुसार बाल्यावस्था और व्यवस वयस्क अवस्था के बीच की अवधि को किशोरावस्था कहा जाता है। एडोलसेंस के परिप्रेक्ष्य में कई शिक्षा शास्त्रियों ने अपने अपने मत रखे। जीन पाइगेट कहते हैं, किशोरावस्था महान आदर्शों के साथ साथ यथार्थ को सामान्यतः अपनाए जाने का समय है। Adolescence is the age of great ideals as well as the time of simple adoption to reality. Rogers के अनुसार समाज में प्रभावकारी भागीदारी के लिए आवश्यक दृष्टिकोण और विश्वास को अर्जित करने की अवधि किशोरावस्था है। Adolescence is the period of achieving the attitudes and beliefs needed for effective participation in the society. Jersild कहते हैं, किशोरावस्था जीवन की वह अवधि है जिसके दौरान लड़के और लड़कियाँ मानसिक, संवेगात्मक, सामाजिक और शारीरिक रूप से बाल्यावस्था से वयस्कता की ओर बढ़ते हैं। Adolescence is that span of life during which boys and girls move from childhood to adulthood mentally, emotionally, socially and physically. गुणसूत्रीय मनोवैज्ञानिक के अनुसार किशोरावस्था वो अवधि है जो जब व्यक्ति संतानोत्पत्ति करने में सक्षम हो जाता है। Genetics psychologists that adolescence is the period when an individual becomes capable of begetting offspring. इस प्रकार से किशोरावस्था के दौरान व्यक्ति अपने समान ही बच्चे पैदा करने की योग्य हो जाता है और सामाजिक मनोवैज्ञानिकों के अनुसार किशोरावस्था संवेगों को उच्चतम करने की अवधि है। इनके अनुसार बढ़े हुए संवेग व्यवहार के माध्यम जैसे नाखून काटना, तनाव, द्वंद्व और माता-पिता, भाई बहनों और सहपाठियों के साथ झगड़ा करने का साक्ष्य बनते हैं।
किशोरावस्था जो नहीं है, किशोरावस्था के संबंध में कुछ गलत धारणाएँ हैं। वैज्ञानिकों के विरोधाभास और असहमति के बावजूद अभी भी हमारे समाज में किशोरावस्था के बारे में कुछ गलत धारणाएँ बनी हुई हैं, जिसमें कि sex interests, rebellious nature, awkward physical appearances, rapid growth, adolescent problems and इस प्रकार से होती हैं। Now the special characteristic of adolescents, किशोरों की विशेषताएँ क्या हैं, क्या विशेष चीज़ें हैं कि आप कहेंगे वो किशोर हैं। पहली है general changes in bodily parts, शरीर के अंगों में परिवर्तन होता है। शरीर के विभिन्न अंगों में वृद्धि प्रक्रिया विभिन्न दर से होती है। किशोर का विभिन्न समय में विकास उसके चरम पर होता है। इस अवधि के दौरान निम्नलिखित महत्वपूर्ण शारीरिक परिवर्तन जैसे कि लड़के और लड़कियों दोनों की हाथ पाँव लंबाई में वृद्धि हो जाती है, लड़के कंधे गोलाई में विकसित होते हैं, लड़कियों की छाती विकसित हो जाती है, लड़के लड़कियों की मांसपेशियाँ मजबूती से विकसित हो जाती हैं। Now changes in secondary sex characteristics, किशोरावस्था के दौरान द्वितीय लैंगिक परिवर्तन होने लगते हैं। इसमें महत्वपूर्ण परिवर्तन होते हैं। लड़कों के वृक्कों की वृद्धि, विस्तृत छाती में वृद्धि, बाह्य शारीरिक अंगों में निरंतर परिवर्तन के कारण किशोर लड़कियाँ आत्मजागृत हो जाती हैं। Now the next change in physiological system, शरीर की आंतरिक शारीरिक प्रणाली में निरंतर परिवर्तन होने लगते हैं। इस संबंध में शरीर की निम्नलिखित शारीरिक प्रणाली जैसे कि श्वसन प्रणाली, पाचन तंत्र, प्रवाह तंत्र, रक्तदाब, हृदय और नाड़ी दशा, इनमें भी काफ़ी परिवर्तन देखने को मिलता है। इस प्रकार से काफ़ी बिंदु में चर्चाओं करते हुए इनकी चेंज इन हाइट, ऊंचाइयों में भी परिवर्तन होता है, वजन में परिवर्तन होता है। लड़कियों की तुलना में लड़कों में आवाज़ परिवर्तन अधिक ध्यान देने योग्य है। लड़कों के मामले में उनकी आवाज़ कर्कश, रूखी और शुष्क हो जाती हैं और लड़कियों के मामले में आवाज़ बारीक और मीठी होती है। लड़कों की अचानक आवाज़ में परिवर्तन में हीनता की भावना को विकसित कर सकती है। इस प्रकार की भावना थोड़ी देर के लिए रहती है और समय बीतने के बाद समाप्त हो सकती है। Now the change in motor performances, गामक योग्यताओं में परिवर्तन। शारीरिक विकास लड़के लड़कियाँ दोनों में ही गामक योग्यताओं को बढ़ाता है, परंतु लड़के और लड़कियों की गामक योग्यताओं के बीच बड़ा अंतर होता है। गति और मांसपेशियों की मजबूती से संबंधित गामक क्रियाओं में लड़के लड़कियों से आगे होते हैं। कुछ गामक क्रियाओं में लड़कियों का निम्न प्रदर्शन इनकी इन क्रियाओं में रुचि कम करने के कारण सांस्कृतिक नियमों और सांस्कृतिक बंधनों के कारण हो सकता है। Now the physical development and social adjustment, शारीरिक विकास किशोर के सामाजिक समायोजन पर बहुत ही मनोवैज्ञानिक प्रभाव डालते हैं। शारीरिक विकास का परिणाम भद्दे, बौने, अन्य शारीरिक कमी, शारीरिक अपंगता के रूप में हो तो किशोर में उसके सामाजिक समायोजन के संबंध में गंभीर समस्याएँ उत्पन्न हो सकती हैं। सोशल डेवलपमेंट ड्यूरिंग एडोलसेंस, किशोर की सामाजिक विशेषताएँ, जब ये सामाजिक तरीके से विकास करता है तो किशोरावस्था के दौरान कौन-कौन से प्रभाव होते हैं। इसमें इन्फ्लुएंस ऑफ पीर ग्रुप्स, किशोरावस्था के दौरान सर्वाधिक महत्वपूर्ण सामाजिक विकास प्रतिभागी समूह का प्रभाव। किशोर का प्रतिभागी समूह उसके व्यवहार को बहुत हद तक निर्मित करता है। प्रतिभागी समूह किशोरों के विचारों, रुचियों, दृष्टिकोणों, मूल्यों को प्रभावित करता है। किशोरों में प्रतिभागी समूह के प्रति दृढ़ वफादारी की भावना विकसित होती है। उसकी तीव्राएँ, तीव्रताएँ तीव्र इच्छाएँ होती हैं कि संबंध प्रतिभागी समूह द्वारा उसे स्वीकार करें। मित्रता का विकास, किशोर उनके साथ मित्रता विकसित करता है जिनको वे आवश्यक व्यक्तिगत गुणों के उनके मानक और स्तर के अनुकूल मानता है। वे अपनी समान आयु के, समान बौद्धिक स्तर के, समान सामाजिक आर्थिक समूह से मित्रों का चयन करता है, उनके साथ मित्रता करने को प्राथमिकता देता है। उनकी रुचि, आदत और उद्देश्य समान हो जाते हैं। इसी कारण से किशोरावस्था की मित्रता किसी भी अन्य अवधि की मित्रता की तुलना में अधिक समय तक बनी रहती है। ना तो सोशल रिफॉर्मर, समाज सुधारक होने लगता है। किशोर विभिन्न प्रकार की सामाजिक समस्याओं में तीव्र रुचि लेता है, भावुक हो जाता है, समाज के गरीब कमजोर वर्ग के प्रति तीव्र संबद्धता प्रदर्शित करता है। वह स्वयं को किसी सामाजिक अथवा सामूहिक समूह से संलग्न करता है, समाज में सामाजिक सुधार लाने के लिए दृढ़ इच्छा का प्रदर्शन करता है। सोशिएबिलिटी, सामाजिकता, सामाजिक रुचि और सामाजिक आकर्षण के संबंधों में किशोरों में बड़ी विभिन्नता है। कुछ किशोर बाह्यमुखी हैं और कुछ पार्टियों, आयोजन अन्य प्रकार के सामाजिक समारोह में भाग लेना पसंद करते हैं। कुछ अंतर्मुखी हैं और अपने आप को सामाजिक संपर्कों, सामाजिक समारोह से दूर रखते हैं। स्वयं को अकेला रखने की वो कोशिश करते हैं। अंतर्मुखी व्यवहार ये कहलाता है कि स्वयं को अकेला अकेला रखते हैं वो। तो गाइस, आज का लेक्चर आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी के बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर्स जो कि अभी यूपी एडेट के एग्जाम्स आ गए हैं जूनियर लेवल के, उसमें भी चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी, जीवन शिक्षा कौशल से संबंधित बहुत से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे और काफ़ी मेजर मार्क्स उसमें एक्वायर करेगा ये सेक्शन। तो please child development and pedagogy के जो भी TET, super TET, REET, Haryana TET, Himachal TET, कोई भी टेट हो, all India TET and C TET, और किसी भी टीचर एग्जाम्स में फर्स्ट ग्रेड में, सेकंड ग्रेड में, जहाँ भी शैक्षिक अभिवृत्ति, शैक्षिक योग्यता और बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के जो भी लेक्चर्स हों, बीएड एमएड एंट्रेंस में जिसको भी ज़रूरत हो, जो भी छात्र चाहे वो मेरे लेक्चर को सुन सकता है। बीएड एमएड एंट्रेंसेस में ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि शिक्षा को पढ़ा जाए। एमएड एंट्रेंसेस में पूरा पेपर ही शिक्षा से होता है, कुछ हिंदी इंग्लिश के अलावा जो लैंग्वेज होते हैं ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षा के क्वेश्चन होते हैं। तो मेरे शिक्षा शास्त्र के, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी के और जीवन कौशल के लेक्चर्स निरंतर जारी रहेंगे। और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मेरे चैनल का नाम है comp teria. तो मेरे लेक्चर्स आते रहेंगे। जय हिंद।